नारी तू महान है, तेरा भी अभिमान है, शक्ति का तू रूप है, तुझमें भी भगवान है। मैं शिवांक सक्सेना, नगर महामंत्री पीलीभीत निर्भया सेना, परम आदरणीय श्री सतीश मिश्र बाबा जी एवं नसरीन फातिमा मैडम जी को बारंबार नमन करता हूँ। और निर्भया सेना के सभी सम्मानित पदाधिकारी, वीरांगनाओं और सिपाहियों का अभिवादन और अभिनंदन करता हूँ। निर्भय सिपाही नहीं बल्कि निर्भय वीर कहना अच्छा रहेगा। आज की विप्लवकारी सामाजिक परिस्थितियों को देखते हुए मैं कहना चाहूँगा कि जिस पवित्र उद्देश्य को लेकर माननीय बाबा जी ने इस संगठन निर्भया सेना का गठन किया है, वह निस्संदेह ही प्रशंसनीय, सराहनीय और वंदनीय है और हर भारतवासी के हृदय को द्रवित और प्रभावित करने वाला है और समय की महती आवश्यकता है, क्योंकि निर्भया एक संदेश है, एक दर्शन है, एक परिवर्तन है और समय की मांग है, जो हर निर्भया वीर और वीरांगनाओं के उर अंतर में एक क्रांतिकारी सोच पैदा करता है और नारी सम्मान की मर्यादा और रक्षा के लिए हर क्षण प्रोत्साहित करता है और सोए हुए समाज में एक नव जागृति उत्पन्न करता है। इसलिए सभी निर्भया वीरों और वीरांगनाओं को संगठन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए एकजुट होकर, निष्पक्ष और निर्भीक होकर हर क्षण नारी सम्मान के उत्थान और उसकी मर्यादा की रक्षा के लिए कृत संकल्प होने का प्रण लेना चाहिए। कुछ पंक्तियाँ कहना चाहूँगा संदेश रूप में कि नारी क्या है और कैसे उसके जीवन और मान सम्मान की रक्षा होनी चाहिए, उसे अपने जीवन में निर्भीक और स्वावलंबी बनना चाहिए और क्यों। तो कृपया ध्यान से सुनिए। तुम रामायण, तुम गीता हो, तुम सावित्री, तुम सीता हो, तुम ही यशोदा, कौशल्या, तुम ममता की मूरत हो, स्नेहमयी हो, त्यागमयी, अमर प्रेम की सूरत हो। धूप दीप जब अर्चन करके तुलसी में पानी देती हो, परिवार रहे खुशहाल इसी कर कितने व्रत रख लेती हो। कितने कष्ट सहे तुमने, दुख की विश्वेल लपेटे हो, सहन शक्ति में विपुल धरासी कितना दुख दर्द समेटे हो। त्याग तपस्या अमर प्रेम तुम बलिदानों की गाथा हो, कितने ममता के रूप तुम्हारे, बेटी हो, बहन हो, माता हो। नहीं वंचिता अबला हो, ना ही तुम अपमानित हो, आदिशक्ति का रूप लिए तुम, तुम अजय अपराजित हो। अग्नि परीक्षा ना हो फिर से, तुमको इतना करना है, लक्ष्मण रेखा की मर्यादा का पालन भी तुमको करना है। मत कठिन कर्म पगडंडी पर लेश मात्र विचलित होना तुम, नारी के उत्थान हेतु हर पथ में सम्मिलित होना तुम।
उठो व्यवस्था को बदलो, उठो व्यवस्था को बदलो, अब हर कल आज तुम्हारा है। महाकाल के आवाहन पर तुम्हें समय ने पुकारा है। सिंह वाहिनी चामुंडा सा, सिंह वाहिनी चामुंडा सा धन गर्जन अब कर डालो, नहीं बचेगा कोई दुशासन तुम मर्दन अब कर डालो। मत करो आसरा शासन से, मत रखो आस प्रशासन से, नहीं बचेगा किसी मोड़ पर कह दो आज दुशासन से। सौगंध निर्भया की तुमको, सौगंध निर्भया की तुमको अब निर्भय होकर जीना है। हर रक्त बीज का मस्तक काटो और लहू को पीना है। हर चीख निर्भया की तुमसे, हर चीख निर्भया की तुमसे बस इतना ही पूछ रही, क्यों अब भी नारी चीख रात में फिर वैसे ही गूंज रही, क्यों अब भी नारी चीख रात में फिर वैसे ही गूंज रही। नारी हित की रक्षा में अब रहे कसर न कोई कहीं, है यही प्रेरणा बाबा जी की, है पावन उद्देश्य यही, है यही प्रेरणा बाबा जी की, है पावन उद्देश्य यही। अतः मेरा सभी से यही निवेदन है कि इस संगठन के उद्देश्य की पूर्ति के लिए हमें हर क्षण प्रयास करना होगा और नारी सम्मान की रक्षा और उसकी मर्यादा के लिए कृत संकल्पित होने का प्रण लेना होगा। अतः आशा की एक नवीन किरण के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय निर्भया सेना।